Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो BPSC TRE 2.0 आपको पता ही है कि नियुक्ति पत्र सबको मिल चुका है। इसके बाद से जो अपडेट आया है वो मैं आपको बताऊंगी। साथ में ctet B.Ed अभ्यर्थियों से रिलेटेड जो सूचना है, और आपको पता है कि अब सबसे ज़्यादा वेट हो रहा है सप्लीमेंट्री रिजल्ट का, क्योंकि 13 जनवरी से लेकर 20 जनवरी के बीच में, 13 जनवरी निकल चुका है, आज हमारा 15 है। अब आपके पास मुश्किल से एक दो दिन का ही है समय, क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि हमारे इतने नंबर हैं, कब तक आएगा सप्लीमेंट्री रिजल्ट, एक नंबर कम है। तो देखिए आप सभी का आ जाएगा, जितने लोगों का भी नंबर कट ऑफ से अधिक है, ठीक है। कट ऑफ से अगर आपके अधिक नंबर है और जितना कट ऑफ गई उसे एक एक दो दो नंबर कम है, आप सभी के सिलेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा हैं। आपका रिजल्ट भी आएगा, साथ में डिस्ट्रिक्ट अलॉट होगा एंड उसके बाद से आपकी भी काउंसलिंग हो जाएगी, ठीक है। बाकी जो भी चीज़ें होंगी मैं आपको बताती रहूँगी। पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, सो that आपको अपडेट मिलता रहे। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको जो जो इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपको दिखाना चाहूँगी। देखिए, आरटीई के तहत छात्रों की संख्या पर होना है शिक्षकों का निर्धारण, और ये मैं आपको क्यों बता रही हूँ, क्योंकि इससे एक अंदाज़ा भी लग रहा है कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट कितना हो सकता है। दूसरे चरण में घट जाएंगे स्कूलवार शिक्षकों के पद, छात्र और शिक्षक के अनुपात में सामने आया है मामला, और जिलों में पिछले दिनों काटे गए हैं 1 लाख बच्चों के नाम। तो कहीं ना कहीं इसका इम्पैक्ट आपको BPSC TRE 3 में भी देखने को मिलेगा, क्योंकि दूसरे चरण में स्कूल आवंटन में पद घट जाएंगे जिले में, ठीक है। छात्र संख्या अनुपात पर शिक्षकों की संख्या स्कूलवार देने में यह मामला सामने आया है। पहले चरण की नियुक्ति के बाद जिले में 1 लाख बच्चों के नाम काटे गए हैं। विभाग के निर्देशानुसार आरटी के तहत छात्रों की संख्या पर शिक्षकों के पदों की संख्या का निर्धारण करना है। 1 लाख बच्चों के नाम कटने के बाद जिस स्कूल में 6 पदों की जरूरत थी उसमें कई जगह अब 3 से 4 पद हो जाएंगे, ठीक है। मतलब पहले बहुत ज़्यादा टीचर्स की कमी थी, बट अब ये फुलफिल हो रहा है। और मिडल में सबसे अधिक बच्चों के नाम काटे गए हैं। पहले चरण की नियुक्ति में विभिन्न जिलों में स्कूल रिक्ति और पद आवंटन में कई तरह की गड़बड़ी सामने आई थी। कई स्कूलों में ज़रूरत से अधिक शिक्षक भेज दिए गए थे तो कहीं पे कम, ठीक है। तो ये गड़बड़ी अब इस बार नहीं होगी। इसे लेकर डीएम ने अपने स्तर से जांच का आदेश दिया है। सभी प्रखंडों से रिक्ति रिक्तियों की गणना को लेकर जो पेज फंसा था, जहां पर बच्चों के नाम काटे गए थे, वहां पर रिक्तियां घटा देना है या फिर पूर्ववत रखना है। दूसरे चरण की नियुक्ति के बाद जिले में लगभग सत्ताईस हज़ार शिक्षक हो जाएंगे। 1 लाख बच्चों के नाम काटने के बाद अब उनकी संख्या लगभग 7.5 लाख हो गई है। पहले चरण में नियुक्ति के बाद जिले में 6,000 शिक्षकों ने योगदान पत्र दिया था। और आपको पता है ना कि आरटी के अनुसार जो है अधिकतम जो 40 बच्चों पर एक शिक्षक तो देना ही है, तो अभी का यह अनुपात 25 से 30 के बीच में आ रहा है। तो अब जो पहले था कि बहुत ज़्यादा टीचर की ज़रूरत थी, अब वो चीज़ें कम होती नज़र आ रही हैं, क्योंकि पहले जहाँ पर 6 शिक्षक थे अब वहाँ पे मतलब होने चाहिए थे, अब वहाँ पे 3 से 4 ऑलरेडी हो चुके हैं। नियोजित शिक्षकों ने छोड़ा पद, बन रही है अलग सूची। अब देखिए ये क्यों इंपॉर्टेंट है, एक बार मैं आपको बताना चाहूँगी। आपको पता है कि पहले चरण में लगभग 1,500 जो है शिक्षक ऐसे थे जो पहले से ही नियोजित थे। नियुक्ति पत्र लेने और योगदान देने के बाद बड़ी संख्या में बीपीएससी का पद नियोजित शिक्षकों ने छोड़ दिया।
ठीक है, वो नहीं ज्वाइन किए। तो कहीं ना कहीं आप देखो तो ये डेढ़ हज़ार तो पोस्ट बेकार ही हो गया। रविवार तक की रिपोर्ट के अनुसार जिले के प्रखंडों में यह आंकड़ा तीन सौ से अधिक का है। डीपीओ जो प्रफुल्ल कुमार हैं, उन्होंने बताया कि स्कूल आवंटन को लेकर पदों की गणना में योगदान देने के बाद पद छोड़ने वाले नियोजित शिक्षकों की सूची अलग से बनाई जा रही है। डीपीओ ने कहा कि नाम बच्चों के कटे हैं, मगर आरटीई कहता है कि कम बच्चों पर भी एक शिक्षक दिया जा सकता है। फिलहाल सभी जगहों की सूची को समेकित किया जा रहा है और पहले चरण की नियुक्ति के बाद भी स्कूलों में कई पद खाली हुए हैं। क्यों खाली हुए वो सुनिए, क्योंकि जो नियोजित शिक्षक थे ना वो पहले डेढ़ हज़ार के आसपास बीपीएससी में सेलेक्ट हो गए, बट इन्होंने ज्वाइन ही नहीं किया, डीवी वगैरह कराने के बाद भी इन्होंने ज्वाइन नहीं किया, तो वो सीट तो खाली रह गई ना। तो पहले चरण में भी इतनी सीटें खाली हैं नियोजित शिक्षकों की, और इस बार भी जो है आपको खाली सीटों की संख्या ज़्यादा मिलेगी, तो कहीं ना कहीं सप्लीमेंट्री रिजल्ट ज़्यादा आ सकता है। और ये मैं आपको दिखाना चाह रही थी, बीएड की मान्यता हटी तो सवा लाख अभ्यर्थी हुए कम। देखो आपको पता है कि बीएड से अभी भी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने ctet का पेपर वन कुछ लोगों ने भरा है, पाँच लाख अभ्यर्थी ctet में होंगे शामिल। तो ओवरऑल बस एक चीज़ बताना चाहूँगी कि आपका ctet का एग्ज़ाम होने वाला है, तो आपको पता है कि वन टू फाइव में बीएड की मान्यता जब से समाप्त हुई तो इस बार उसका बहुत ज़्यादा असर दिखा कि फॉर्म ही नहीं भरे हैं लोगों ने पेपर वन का। और दिसंबर में आपको पता है कि आवेदन लिया गया था पेपर वन, यानी कि आपको पता है कि वन टू फाइव में सवा लाख आवेदन कम हो चुके हैं देश भर में। अगर पेपर वन यानी अगर आप एक से पाँच का देखें तो यह आंकड़ा पिछले सत्र से पाँच लाख कम अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है, क्योंकि इसमें बीएड वालों ने नहीं भरा है। जून 2023 में पेपर वन के लिए चौदह लाख बाईस हज़ार आवेदन आए, वहीं दिसंबर के लिए नौ लाख। ठीक है, बिहार से ले बिहार की अगर मैं बात करूं, वहीं बिहार से जून 2023 के सत्र में तीन लाख बयालीस हज़ार आवेदन आए हैं और दिसंबर वाले सत्र में पेपर वन में केवल दो लाख सोलह, ठीक है, केवल इतना रह गया है। पेपर टू में आवेदकों की संख्या बढ़ी है, क्यों? क्योंकि छठी से आठवीं में बीएड भी जा सकते हैं, डीएलएड भी जा सकते हैं। देखो इस बार केवल दो लाख पेपर वन में भरे हैं और पेपर टू में इस बार जो है जो आपका जून 2023 के सत्र में पंद्रह लाख आवेदन आए थे और दिसंबर के सत्र में इनकी संख्या बढ़ गई, अब सत्रह लाख पचास हज़ार अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। क्योंकि इसका सबसे ज़्यादा असर दिख रहा है बीपीएससी के एग्जाम पे, क्योंकि बीपीएससी में जो सिक्स टू एट है ना, वहाँ पर आपको पेपर टू चाहिए और यहाँ पर बीएड और डीएलएड दोनों शामिल हो सकते हैं, तो इसलिए पेपर टू की जो है बढ़ चुकी है और बीएड वाले जो है पेपर वन में शामिल नहीं होंगे, इसलिए उन्होंने फॉर्म ही नहीं भरा। दूसरा चरण शिक्षकों के स्कूल आवंटन की प्रक्रिया आज से शुरू हो चुकी है, तो जितने भी हैं bpsctre वाले उनका जो है प्रक्रिया आज से चालू। 20 जनवरी तक जिलावार ब्यौरा मांगा गया है। बीपीएससी से दूसरे चरण चयनित शिक्षकों के स्कूल आवंटन की प्रक्रिया सोमवार से शुरू कर दी जाएगी। इसको लेकर शिक्षा विभाग ने जिलावार विवरण मांगा है। इसके साथ ही पहले चरण के जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट है उसमें सफल दो हज़ार सात सौ बहत्तर शिक्षकों को भी स्कूल आवंटित किया जाएगा।
जिलों से प्राप्त सूची के आधार पर सॉफ्टवेयर के माध्यम से विभाग शिक्षकों को स्कूल आवंटित करेगा। विभाग ने अगले छः दिनों में मतलब पंद्रह से लेकर बीस तक सभी जिलों से स्कूल और विषयवार रिक्त पद और नियुक्ति पत्र जो है प्राप्त शिक्षकों की सूची मांगी है। ब्यूरो के लिए सभी 28 जिलों का दिन भी तय कर दिया गया है। पहले दिन अर्थात 15 जनवरी को भोजपुर, नालंदा, शिवहर मतलब इन सब का होगा। 16 जनवरी को आप ये देख सकते हो सारे डिस्ट्रिक्ट एंड 17 जनवरी का। तो इन्होंने डेट वाइज सारी डिस्ट्रिक्ट निकाली हैं और दूसरे चरण में 94,000 अभ्यर्थियों को आयोग ने सफल घोषित किया है। इनमें तिहत्तर हज़ार की जिलों में काउंसलिंग हुई है। देखो चौरानवे हज़ार तो हैं बट ये केवल तिहत्तर हज़ार ने ही काउंसलिंग कराई है। दूसरे चरण में चयनित राज्य भर के शिक्षकों को तेरह जनवरी को औपबंधिक पत्र दिया गया था। ठीक है, तो आज से नए शिक्षकों को स्कूल आवंटन मिल जाएगा और जिलों से लिस्ट भी मांगी गई है। और जैसा कि मैंने आपको बताया है, पटना जिले के सरकारी स्कूलों के एक भी शिक्षक कोचिंग में पढ़ाने वाले नहीं। और यहाँ पे चेक भी किया जा रहा है कि कहीं कोई बीपीएससी से सेलेक्ट हो चुका है और कहीं वो पढ़ा ना रहा हो किसी कोचिंग में, तो इसका भी ब्यौरा मांगा जा रहा है। तो बीपीएससी से सफल दूसरे चरण में मैंने आपको बता ही दिया है। प्रथम चरण में पूरक परिणाम में सफल रहे, यहाँ पर देख लीजिए एक बार, बीपीएससी से सफल दूसरे चरण में जो ये था चयनित और प्रथम चरण में पूरक परिणाम में सफल रहे कुल छियानवे हज़ार आठ सौ तेईस विद्यालय अध्यापकों को स्कूल आवंटन की प्रक्रिया सोमवार से शुरू कर दी जाएगी। सबसे पहले योगदान उन शिक्षकों को दिलाया जाएगा जिनकी काउंसलिंग पूरी हो चुकी है और केवल सेवेंटी थ्री हज़ार से अधिक ही जो है जो काउंसलिंग कराए हैं। फिलहाल स्कूल आवंटन के लिए शिक्षा शिक्षा विभाग ने शिक्षक को स्कूल को यूनिट मानते हुए स्कूल वार रिक्तियों की जानकारी भी तलब करा दी है। तो बाकी पंद्रह से बीस जनवरी तक इनका है सारे जिला वाइज, वो अभी मैंने आपको बताया है कि हर जिले में किस तरीके से होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये केवल तिहत्तर हज़ार नहीं काउंसलिंग कराई है, क्योंकि इसमें से बहुत सारे ऐसे टीचर हैं जो ऑलरेडी टीचर कहीं पे सेलेक्ट थे, बीपीएससी वाले ही दोबारा से पेपर दिए हैं, उनका दोबारा से रिजल्ट आया है, तो इसलिए इन लोगों ने काउंसलिंग भी नहीं कराई है। कुछ ऐसे होंगे जो अभी नहीं करा नहीं कराना चाह रहे होंगे, हो सकता है सबकी अपनी अपनी प्रॉब्लम होती है, बट छियानवे हज़ार मत सोच लेना कि छियानवे हज़ार लोगों को पूरा जो है काउंसलिंग हो चुका है। तो इस तरीके से अगर आप देखें तो सप्लीमेंट्री रिजल्ट जो है उसकी संख्या बढ़ सकती है अगर ये दें, क्योंकि मल्टीपल रिजल्ट्स पे तो ऑब्वियस सी बात है इनको देना ही होगा। बाकी टी आर ई टू के तो ठीक है, अब उनको स्कूल वार जो है आवंटन हो जाएगा। और ctet B B Ed अभ्यर्थी जितने भी हैं, मैं तो यही बोलूँगी कि पेपर टू पे ज़्यादा फोकस करना है आपको, क्योंकि पेपर टू की जो है आपको आगे आने वाले समय में वैकेंसीज ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो चलिए ये सारी इन्फॉर्मेशन थी, बाकी कोई भी डाउट होगा तो बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.